हाई मित्रो केसे हो आज हमारे पास है पेट्रोल और फॉर्म यानि की थर्मा कॉल देखते हैं कि दोनों किस तरह से रियक्ट करते हैं तो मैं इस पर डालता हूँ थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए यह मैं डाल रहा हूँ यह आप देख सकते हैं इसमें कुछ हो यह देखो है गाइस यह एक गलू है जो चिपक रहा है यह चिपकने वाली कोई चीज है जो इससे बन चुकी है पेट्रोल से आप इसको देख सकते हैं यह किस तरह से मैं आपको दिखाऊं तो यह जो धर्मा कॉल आप देख रहे हैं यह बेंजीन होता है इसके अंदर जिसके कारणी य और पेट्रोल जो है गेसोलीन होती है इसलिए दोनों जब भी मिलती है तो यह इस तरह से रियक्ट करती है यानि कि पेट्रोल में यह गुल जाती है और मैं आपको और करके दिखा देता हूं गाइस कि किस तरह से यह रियक्ट करती है मैं इसमें और डालता हूं थोड़ा प यह जो पेटरोल हैं यहे इसमें गुल रहा है यानि कि यह इसमें मिल रहा है यह इसे रेक्ट नहीं प्यूल रहा है। आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने इस पेटरोल डाला दुए है। पूरी तरह से गुल चुका है। और मैं आपको अगर नीचे दिखा हूँ तो ये पूरी तरीके से इसमें नीचे जो है तरहल हो चुका है अगर हम थोड़ी देर इसे रोकेंगे तो ये सूख जाएगा और गलू की तरह काम करने लगी जैसा कि आप देख रहे हैं अभी मैं छट पे हूँ तो नीचे करके आप को दिखाता हूँ किस तरह से मेरा आत में फॉर्म और दूसरा आत में पेट्रोल में इसमें डाल रहा हूं यह आप देख सकते हैं इसमें पेट्रोल डाल रहा हूं और यह घुलता जा रहा है कि अग्ट के अंदर बहुत सारे कार्बन होते हैं जो पेट्रोल के साथ संपर्क में रियक्ट करते हैं तो बस कारण यही था गई और मेरे हाथ में जो फॉम बची है वो कुछ इस तरह की है आप देख सकते हैं इसको यह फॉम है हमारी बस इत्ती सी वची है यही थी आज की वीडियो मैंने आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश भी की अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करने के बाद घंटी जरूर आएगी अगर पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दीजिएगा कर दो